हम बड़े आसानी से इसको समझ लेंगे तो हमारा एक accounting standard करने जा रहे हैं और accounting standard that is यह है हमारा AS4, ठीक है, हलाकि पहले इस accounting standard का नाम कुछ और था, मतलब था contingency and event offering after balance sheet date, पहले यह नाम हुआ करता था, लेकिन फिर थोड़ा सा mess up और mix up हो जाये करता था, तो फिर इसके अंदर क्या है कि contingency के लिए अलग से 29 AS बना दिया गया और यहां से नाम हटा दिया गया, तो नाम सबसे पहले समझेंगे और हम आगे to be continue करेंगे, बहुत सिंपल सा accounting standard है, सबसे पहले event, event का मतलब क्या होता है सर, event का मतलब होता है काम, सर काम, event का मतलब क्या है काम, अब काम का मतलब क्या है सर, काम, मतलब कोई भी activity, काम से मतलब है activity, एक्टिविटी इवेंट अक्रिंग का मतलब है कोई भी एक्टिविटी हुआ कोई भी एक्टिविटी एक लिखते हैं कोई भी एक्टिविटी हुआ हो आपका कि आफ्टर आफ्टर मतलब बाद में हुआ हो और बैलेंश शीट के डेट के बाद बैलेंश शीट के डेट क्या होती है सर हमेशा याद रखेगा नॉर्मली हम 31 तीन और जो भी एर है अगर दो हजार चौबिस मानोगे तो दो हजार चौबिस तो हम यहां पर सबसे में इस अकाउंटिंग स्टेंडर में जो हमें सिखाया जाता है वो सिखाया जाता है कि बैलेंश शीट बनने के बाद कुछ काम हो जाते हैं जिसे हमें बैलेंश शीट के अंदर इंक्लूड कर लेना चाहिए या वो बैलेंश शीट डेट के बाद है त आपके सामने एक balance sheet है suppose करिए एक balance sheet ठीक है यह balance sheet बना लिया हुआ कैसा balance sheet है मैं थोड़ा सा idea दे दूँ यह balance sheet है balance sheet और यहां पे हमारा मान लेते हैं यह liability है यह asset है अमाउंट और अमाउंट यहां पर हमने क्या लिखा वोईस हर बच्चों को क्लियर होना चाहिए एक बार मैं भी चेक कर लूँ पता चले मैंने पूरा लेवल तो कफी इजी है प्रोग्राम वालों को बिलकुँ तो मैं बस चेक कर लेता हूं वोईस है न ठीक है न डन वोईस तो ठीक है चलिए इधर मैंने लिखा फॉर एक्जामपल शियर कैपिटल फॉर एग्जामपल रिजर्ब एंड शर प्लस फॉर एक्जामपल लायबिकी लून लिख दिया मैंने यह सारी चीज़े लिख दी इधर लिख लिए मैने फिक्स से इट्स एधर मैंने डिटर कि वजब तस लाक। अर अमने लिख लिए 5 लाक XX3 अर्य है 2 लाक। और इधर भी हो गयाम दस लाक। यह $20000 है इसके बाद बाद चीटमेढमं फईली जो यह बैले की होता है यह बैलेंशीट यह हीं पर निफटा यह जो बैलेंशीट है ना यह ठूपी इंडीन हो जाता है हमारा आपके ठीक है और यहां पे बैलेंशीट में न एक तो कमपनी अगर लिस्टेड कमपनी है तो सबसे पहले जो साइन होता है वह वोड़ ऑफ डेरेक्टर का बोड़ डेरेक्टर कौन होता है कंपनी के जो कंपनी को चलाते हैं साइट वीजबल होगा आपको बोड़ ऑफ डेरेक्टर का यहां पर क्या होता है सिगनेचर होता है अब इन सभी का जो सिगनेचर होता है वह बैलेंशीट बनने के बाद होता है चलिए मैं एक बार दिखा भी दूंकिसी की बैलेंशीट साहद मुझे दिख जाए तो आपको थोड़ा हो जाएगा और यहां पर बैलेंशीट है और यहां पर ऑडिटर का साइन है यह सिंपल मेरे खाल कंपणी की नहीं बैलेंशीट है यह वाली हो सकती है यह देखिए कंपणी की ले लेते हैं कंपनी में होता है नएचना यहां चिफ एगजिक्यूटर ओफिसर यहां पर डैरेक्टर अगर नहीं दिख रहा तो मैं इसको बड़ा करने की कोसिस करता हूँ हो जा भाई बड़ा इसको कर देते हैं इसको कर देते हैं एक लाइन है ना यह आज कर लाम बहुत सारी चीज़े बोलते हैं एक्सेप्ट करो यह करो वह करो अगर आपको शायद विज्वल हो तो मैं बता दूं यह पूरी पूरी ऐसे बैलेंशीट बन जाती है और यहां पर यह सिगनेचर मेरा यह बताना है कि यहां सिगनेचर होते हैं डारेक्टर के नहीं पता तो एक बार आप भी देख लीजेगा मिल जाएगा आपको मैं जो पताने की कोसिस करूंगा अध्यान से सुनिएगा सपोस करो मैं कुछ एक डेटा लेना चाहरा हूं यहां पर उस डेटा को समझेगा ठीक है ना सपोस करिए कि मेरा बैलेंशीट जो है वह 31 मार्ज को बना लिए 31 जो डेट डला हुआ है 2024 का है यह बैलेंशीट पर हमा का डेट है और 31 को बैलेंशीट बन जाए अब सपोस करो फिलिपकार्ट कंपनी है फिलिपकार्ट कंपनी माल लो 31 मार्च तक तो रात के बारा बजे भी सेल कर रहा हूँ तो एकदम एक मिनट में थोड़ी ना बैलेंशीट बन जाएगी गवर्मेंट कहता है इस सर 30 सप्टेंबर 2024 और जो हमारा बैलेंशीट यह मैं बता रहा हूँ कब का है यह सर बैलेंशीट रहा होगा हमारा एक चार से एक चार से होगा ना एक चार 2022 से यह जो बैलेंशीट होगा हमारा वो कब से कब तक का होगा सर यह बैलेंशीट होगा हमारा थोड़ा इदर जगह 514 2013 चै Valen sheet यह पूरे साल का है तो अब सभान इस दिन नहीं बना होगा गॉट्म應 ने हमें परमीशन दे रखा है कि इस तारीक वावली बैलिन شीर्ट वह अगले साल के 30 सप्टमबर तक अब बना सकते हैं अगर इसके बाद भी हम डिले करेंगे बनाने में भाई 6 मैंने में बैलेंशीट बन जानी चाहिए कितने भी बड़ी हो इसके बाद भी डिले करेंगे तो ऐसे सिच्वेशन में आपके उपर साथ तो भाई साथ मैं सिंपल सी बात करूं तो एकतरीके से यह हमारा क्या है सर यह हमारा डेटलाइन है अब हमें से बनने करने के बाद हमें इस डेट तक ना एक एजीम करना होता है जिसके अंदर यहां पे सभी शेयर होल्डर होते हैं क्योंकि का उनर कौन सर कंपनी का ओनर तो शियर होल्डर होगा इन शियर होल्डर को यह बैलेंशीट हमें दिखानी पड़ती है इन शियर होल्डर को हमें यह वाली बैलेंशीट जो हमारी यह वाली बैलेंशीट देख रहे होना आप यह वाली बैलेंशीट यह वाली बैलेंशीट हमें इन शियर हो इसके उपर साइन होने बहुत जरूरी है इस बैलेंशीट के उपर इन सभी के सिगनेचर होंगे तभी तो शेयर होल्डर मानें इसमें कितने सारी गलतिया होगी तो इसको एक चार्टेड अक्डेटर होता है और एक आपका company secretary board of director CFO जो होते हैं उसा भी सिगनाइचर करते हैं इनके पास लेके आन्य तो घृण शीट बनने में माल लेते हैं कि माल लिया जाए हमारा balance sheet बना है theory की और कितनी क्लास बस एक class और है आज बस आज ही खतम कर दूँगा वैसे important यह honors में questions आएगा माल लेते हैं यह जो balance sheet बना है वो बना है 30 September तक बनाना था न और balance sheet बना है for example माल लेते हैं 31 अगस्त 31-8-2024 में date को ध्यान रखना इस date पर यह balance sheet बनके ready है यानि इस date पर मेरा balance sheet एकदम first class तयार है और अब इस date पर balance sheet ready है इस date पर सभी के सभी sign कर देंगे और sign करने के बाद meeting arrange करने में time लगेगा और 30 September को हम meeting अब ऐसा नहीं है कि यह इस date पर सहां से बना कि जो balance sheet का date था और जो balance sheet का date और balance sheet का signing में कुछ gap आ गया तो जो इस date पर sign कर रहा होगा वो तो सारी चीज़े देख रहा होगा कि क्या क्या काम हो रहा है नहीं हो रहा क्या काम हो चुका है तो वह ऐसा थोड़ी इन time duration को ignore करेगा हाला कि होना यह चाहिए कि जो इस duration की चीज़े हैं कौन से duration की मैं बात कर रहा हूं ध्यान दीजिएगा होना यह चाहिए कि जो इस duration की चीजे हैं वो सारी के सारी कहा जानी चाहिए next year में जाना चाहिए क्योंकि यहां पे जो sign किया है sign करते time पे उसके नजर में कुछ बाते आ गई है और shareholder को हम यहां दिखा रहे हैं मालो suppose करो इसके अंदर जो debtor है वो सारे के सारे debtor मुझे balance sheet date पे नहीं पता चला लेकिन उसके बाद पता चला यार यह तो bad dates हो गया यह तो bad dates हो चुका है मुझे बाद में पता चला और हमने यह balance sheet उठाके shareholder को दे दिया shareholder को दिया shareholder तो पढ़ रहा है कि यार तुम्हारी company म इसको पता है यह तीन लाग का तो debtor ही नहीं तो ऐसे situation में अगर shareholder को पता चलता है जो तुमने हमें balance sheet दिखा उसमें तो debtor नहीं था तुमने मेरे साथ fraud किया है तो ऐसे situation में जो director होता है जो company का balance sheet बना रहा होता है उसको in transaction को भले ही हमारे balance sheet बनने के बाद हो गया है और sign क के बीच में हुआ है तो उसको हमें reflect करना होगा balance sheet में तो concept क्या कहता है event occurring after balance sheet date यानि balance sheet date के बाद event occur है और मैं कर दूँ but before कब before signing या at the time of signing sign करते time पे यह हमारा कोई भी ऐसा event होता है तो event occurring occurring का मतलब हो गया balance sheet बनने के बाद जैसे कि मुझे बाद में पता चला है या बेड़ेट्स हो गया या loss by fire हो गया वो हो गया तो sir यहाँ पे दो concept निकल के आते हैं क्या क्या दो concept निकलते हैं जब कभी भी हमारा क कोई भी event होगा कोई भी event होगा आफ्टर बैलेंशीट बैलेंशीट बनने के बाद कोई भी event हो सकता है कब आफ्टर आफ्टर बैलेंशीट ठीक है आफ्टर बैलेंशीट के बाद कोई भी event हो सकता है तो अगर आफ्टर बैलेंशीट कोई भी event हुआ तो एक नंबर हमारे प दिखा देना नौट अजस्मेंट तो एक होता है हमारा अजस्टिड इवेंट गोल दो इसे और एक होता है हमारा नोन अजस्टिड इवेंट अब मुद्दा आता है सर अजस्टिड इवेंट का मतलब क्या है कि आप उस बैलेंशीट के अंदर एक जनल एंट्री वगरा पास करके और शेयर होल्डर को बता दो जैसे कि मेरे पुराने वाले एक्जामपल में मैं शेयर होल्डर को बता दूँगा यार तुम्हें जो बैले बैलेंशीट में डेटर दिख रहा है ना पहले तो था बाद में यार वह डेटर तो मर गया अब उससे पैसे तो मिलेंगे नी तो मैं एक एंटरी कर रहा हूं यहाँ पर बैलेंशीट के अंदर अच्छिस्मेंट कर दिया तो उसे अगर उन चीज़ों को आपने बैलेंस शी इस डेट पे इस डेट पे बिजनस के अंदर आग लगे तो अब बोलेंगा भाई यह तो बैलेंशीट बनने के बाद लगे हमें उस दिन थोड़ी ना पता था कि आग लगे तो इसे हम अगले साल की बैलेंशीट में नुकसान को दिखा लेंगे तो अड़ेस्टिड इवंट और नओज़न अड़्जटिट इवंट के अंदर वह अमाउंट जो हैप पहले से एकजिस्ट कर रहा हो exist कर रहा हो जैसे मैंने debtor का example लिया या फिर मैं example ले सकता हूँ और कोई ऐसी चीजे जो की मान लेते हैं कि कोई cash है उस cash के अंदर पहले से ही चोरी हो चुका है लेकिन हमें बाद में पता चला मेरे account rate ने cash में fraud कर दिया तो balance sheet date पे वो घटना वो चीजे हैं लेकिन आपको पता balance sheet date के बाद पता है लेकिन signing से पहले पता चल गया तो ऐसे event को बोलते हैं adjusting event ऐसा घटना जो की balance sheet date पे है ही नहीं और sign से पहले पता लगा जैसे loss by fire हो गया या आपको पता चला कि जो हमने इस साल sale किया है माल लेते हैं मेरे example में कि जो मैंने इस साल sales किया है यहाँ पे sales किया है इस sales के अंदर fraud हो गया balance sheet के बाद sale में fraud हुआ है debtor में तो वो अगले साल ले जाएंगे तो दो event होगे हमारे adjusted event adjusted event की हम क्या करते हैं normally एक entry कर देंगे कोई भी journal entry करके और इसको rectify कर देंगे known adjustment event वो event होते हैं जिसको हम rectify नहीं करते हैं जैसे for example known adjusted event में आ जाता है सबसे popular होता है dividend number 2 हो गया loss by fire ठीक है इसके अंदर क्या क्या आ जाएगा sir number 1 अगर कोई bad dates हो गया number 2 आपका क्या हो सकता है adjusted event में जैसे कि going concern पर impact आ गया या फिर ऐसा कोई contingent liability है किसी ने case कर रखा है contingent liability case करा हुआ है और वो हमें पता चल जाए तो sir event occurring balance sheet date का मतलब है कि balance sheet बनने के बाद sign होते होते समय लग गया उसके बीच में कोई घटना घट गई तो दो तरीके के गटनाएं हो सकती है या तो वो adjust हो सकता है उसी balance sheet में पुरानी वाली में या तो फिर नहीं होगा तो नहीं होगा तो कब होगा नहीं वाली balance sheet में अगले साल वो postpone हो जाएगा तो हमारे एक हो गया adjusted event और एक हो गया non adjusted event लेकिन कुछ exception है कुछ एक exception है ये ध्यान रखिएगा सर exception क्या है exception ये है कि अगर मान लो मेरा 31 तीन को मेरा balance sheet बनना है और मुझे एक काम जो हुआ मान लेते हैं कि एक 5 को हुआ और इस date पे loss by fire हो गया loss by fire हो गया और सारी machinery इतनी बुरी तरीके से जल गया कि जिस दिन board of director sign करेगा उस दिन इसको अंदाजा हो जाता है कि अब शायद मेरा business जो है आगे चलेगा या नहीं चलेगा पता नहीं मेरा business आगे चलेगा या फिर नहीं चलेगा confirm नहीं कह सकते भाई ऐसी दिकत है तो ऐसे situation में हम कहेंगे कि भाईया पहले ही इस date पे ये amount exist नहीं करता हो लेकिन इसके बाद हुआ हो लेकिन हमारा going concern going concern impact हो रहा है तो इसको हम एक adjusted event मानके और balance sheet के अंदर footnote में हम show करेंगे देखो जो adjustment का मतलब ये नहीं है कि balance sheet के amount के करो उसके footnote में disclose भी कर सकते हो सब्सक्राइब करेंगे नून अच्छेंट को बस बताना है यह सिंपल सा हमारा था accounting standard for चलिए हम इसको पढ़ लेते हैं quickly फटा-फट से कि क्या-क्या given है ठीक है ना 10-year के मेंसे ही पढ़ लेते हैं तो क्या-क्या given है फटा-फट से देख लेते हैं चलिए आ जाहिए सर यह रहा हमारा accounting standard 4 चलिए सर सबसे पहला question आता है हमारा पढ़ते जाएंगे जो मैंने समझा है वही चीजे लिखी हुई है रेड ले लेते हैं यह ज्यादा दिखता है ठीक है और दो significant event यानि वो काम है बोध आपका जो कि favorable भी हो सकता है unfavorable यानि काम जरूरी नहीं है कि negative हो तब भी दिखाओगे positive हो तब भी that occur between balance sheet date and date which financial statement approved यानि signed by board of director in case of company by आपका corresponding approving authority in case any other company के case में वो और individual के case में proprietor तो उसके बीच में दौरान में जो भी event होता है उसको क्या बोला जाता है sir उस event को बोला जाता है हमारा उसको बोला जाता है कि event occurring after balance sheet date यहाँ पे दो type के event हो सकते हैं those event which provide further evidence condition exist on the balance sheet date यानि उस date पे था तो वह कौन सा होगा sir, adjusted event होगा जो कहता है वो event condition though subsequent balance sheet date यानि balance sheet date के बाद हुआ है जैसे कि मैंने बताया event occurring after the balance sheet date कौन-कौन सा हो सकता है यह चीज़े पढ़ लोगे न तो यहीं खतम हो जाता है कौन-कौन सा ऐसे हैं जो कि balance sheet date के बाद हो सकता है event occurring पहला बोलता है event occur between balance sheet date जो balance sheet date and date which financial statement approve उसके बीच में क्या हो सकता है may be indicate need to be the adjustment हो सकता है जैसे assets and liability balance sheet date may be required to disclose एक यह हो सकता है एक adjustment of assets and liability का करना पढ़ सकता है required event occurring after balance sheet date करना पढ़ सकता है additional information भी देना पढ़ सकता है determination of the amount relating condition exist on the balance sheet date हो सकता है for example देखिए एक adjustment में भी made करना पढ़ेगा for loss of trade receivable यानि debtor account which confirmed by the insolvency हो गया customer का which occur after the balance sheet date इसको क्या करना पढ़ेगा adjustment करना पढ़ेगा same adjustment to the assets and liability are not appropriate मतलब adjustment करने की कोई अवशकता नहीं है event occurring after the balance sheet date क्या हो सकता है for such event do not relate to the condition exist जैसे example decline market value of investment तो ध्यान रखिए अगर debtor पता चला तो वो adjusted event है market value कम हो गया आपने shares खरीद रखे थे या कोई property लिए रखा था company का जिस दिन balance sheet बना उस दिन तो 5 लाग का था लेकिन balance sheet बनने के बाद पता चला कि यार उसकी value थोड़ी से 1 लाग रुपे कम हो गई तो उसे adjust नहीं करना उसे अगले साल दिखा देंगे हम ठीक है ना आगे कहता है between balance sheet date तो एक तो दो हो गया इसके बाद कहता है अगला कुन सा point ले लिया इन्होंने के event occurring after balance sheet date do not affect the figure stated financial statement would not be normally required to disclose जिसको disclose ही नहीं करना financial statement although they may be such significant they may be required to disclose in the report of approving authority enable the user मतलब कहीं भी आप बता दीजे बस इतना necessary नहीं है there are event which although take a place after balance sheet date are to the sometime reflect the financial statement में हो जाता है statutory requirement की वज़े से हमें उसमें दिखाना ही पड़ेगा जैसे such item include amount of dividend, proposed dividend तो dividend में हमेशा याद रखिए कि ये non-adjusting है लेकिन फिर भी हमें balance sheet की contingent liability में दिखाना पड़ता है कि ये हमारा तो देना पढ़ सकता है confirm ही होता है लगभग लगभग तो इसको हमें दिखाना जरूरी होता है ठीक है ना तो अभी तक में अगर आप इसे पढ़ेंगे ना एक बार यह पढ़ लिजिएगा आप कहता है कि में प्रिंसिपल आर एसेट्स अन लाइबिलिटी शुड़ भी अडजेस्ट पहला प्रिंसिपल भाई एसेट्स अन लाइबिलिटी को अडजेस्ट करोगे event occurring after the balance sheet date provide additional evidence अगर कोई evidence मिलता है assist on the estimation amount होता है relating to condition exist on the balance sheet date अगर balance sheet date पे ऐसा कोई condition है जैसे कि that indicate the fundamental accounting assumption going concern impact होगा तो उसको हमें दिखाना पड़ेगा adjust करना पड़ेगा और उसे हमें notes to accounts या फिर हमें disclose करना पड़ेगा तो कहता है the continuous of the existence of substance of the enterprises is not appropriate अब नहीं चल सकता आगे तो इसे दिखाना पड़ेगा दूसरा क्या हो सकता हम क्या पड़ेंसर क्या principle है कब दिखाऊगे तो यह वाली बात दिखाऊगे dividend stated the requirement of period अब dividend का ऐसा होता है कि dividend हमारा approved होता है जाके कहां पे approved होता है हमारा दिखो dividend के case में समझना जब AGM में जाएंगे तो यहां पर यह shareholder dividend approve करेंगे कि भाया dividend देना नहीं देना और balance sheet पहले sign होना है तो ऐसे situation में dividend देना भी पड़ सकता है नहीं भी देना पड़ सकता है और dividend जो related होगा वो इस साल से related होगा तो ऐसे situation में हम क्या करते है dividend को balance sheet के अ अगले साल में actual payment हो जाता है जो कि आपने 12 में cash flow में भी एक कहीं ना कहीं देखाया है ठीक है चलिए आज आते हैं अब सबसे main topic यह है तीसरा question बहुत-बहुत important topic है मैं लिख देता हूं इसके उपर सर यह very very important topic है क्यों है कहता है कि एक तो adjusted event बताईए मैंने बताया ना भी आ balance sheet date पे वह चीजे था हमारे balance sheet के अंदर दिक्कते थी और बाद में पता चला वह adjustment करना है जो balance sheet बनने के बाद दिक्कते कुछ हुई है और पहले था भी नहीं तो वह non-adjusted event है कहता है adjusted event adjusted event are event that provide additional evidence कुछ हरक से मिला related to condition exist on the balance sheet date ध्यान दखिएगा balance sheet date पे वह condition exist कर रही थी they required to the change to include in the financial statement और जिससे जरुरत है के financial statement को बदलना चाहिए यह हो गया adjusted event जैसे a trade customer यानि debtor for those balance full आपका specific provision बना रखा था has been 31 March को paid the full amount date लाग रुपे before the date approval of the financial statement मतलब एक हमने सोचा था एक provision बनाया हुआ था कि यह तो bad debt हो जाएगा यार पैसा नहीं देगा लेकिन बाद में balance sheet sign होने से पहले ही वह सारा पैसा देगा तो हमें उसको दिखाना पड़ेगा ऐसा भी हो सकता है कि हमें यह पता था कि यह debtor मुझे पैसा ही नहीं देगा और बाद में पता चले के नहीं दे रहा है तो वह adjusted event में आ जाएगा ठीक है यानि मैं दुबारा बता दू क्या बता रहा हूं में एक number यह हो सकता है कि हमारा एक debtor है और balance sheet date पे था इससे 5 करोड रुपए लेने थे और मैंने सोचा यह मान के provision बना लिया कि यह पैसा नहीं देगा यह पैसा नहीं देगा तो मेरा P&L तो impacted हो गया होगा ना provision के नाम से लेकिन इस करोड का debtor है और बाद में पता चला है और debtor तो मर गया अब उससे पैसे तो मिलेंगे नहीं तो उसको हमें adjustment करना पड़ेगा it is the adjusting event provision for doubtful debts is to be reduced by कैसे करेंगे provision for doubtful debts को debit कर देंगे statement profit and loss को credit कर देंगे ठीक है ना आगे आ जाते हैं सर आगे क्या कहता है सर आगे कहता है हमारा के the other example are कुछ example जैसे कोई debtor insolvency हो जाए include budgets इसे याद रखिएगा the valuation of fixed assets indicate the permanent आपका कुछ ऐसा permanent हो रहा है value of balance sheet पे impact करता है उसे याद रखना है event for example आपका distraction of the measure आपका production plant fire हो गया and उसका going concern जो है impacted हो गया तो उसे दिखाना है तो यह adjusted event हो गये कौन से एक सर हमारे debtor के बारे में दिख लेना एक आप fixed assets और एक loss by fire अगर होता है तो ठीक है लेकिन going concern पे impact आएगा तो उसको दिखाना यह हो गया हमारे कौन से सर adjusted event के example चल रहे हैं अभी आ जाईए सर accounting treatment accounting treatment दो ही जगह होता है adjusted हो चाहे non-adjusted एक तो चला जाएगा balance sheet के assets और liability में और दूसरा चला जाएगा हमारा should be made above the financial statement यानि profit and loss में दो जगह जाती entry double entry के format में हम इसको adjustment कर देंगे क्याता है non-adjusting event concern condition that did not exist at the balance sheet date कहने का मतलब है non-adjusting event वो है जो balance sheet date पे ऐसा कोई exist ही नहीं कर रहा था they do not result change in the financial statement और यह हमारे financial statement में कोई change करने की अवशकता नहीं है but they may be significant enough justify note that account लेकिन हमें उसको justify significant बताना जरूरी है the financial figure remain unchanged और उसके digit में कोई change नहीं होगा following event occur after balance sheet date need to be reflect in the financial statement need not to be reflect in the financial statement जिसको नहीं दिखाना कौन कौन से event हो सकने यह simple simple सा पढ़ लेते हैं फटा फटा कहता है अगर declining होता है investment की value में तो इसे नहीं दिखाना याद रखिएगा इसी पे question बनेगा एक्जाम के अंदर investment value पे adjustment to assets and liability not appropriate event occur after the balance sheet date if such event not related to condition exist on the balance sheet date ठीक है example देखें cost of investment साड़े 7 लाग का था market value हो गया 9 लाग रुपे इस value आपका 20 अपरेल को जिस दिन होना था 4 लाग रुपे का हो गया तो ऐसे situation में इसे नहीं दिखाना proposed dividend यह भी हमें नहीं सिर्फ footnote में दिखाना है it is enterprise declared dividend shareholder after the balance sheet date ही मिलता है the enterprise should not be recognized those dividend of liability of the balance sheet date या फिर होगा या फिर नहीं होगा इसको भी करेंगे accounting treatment क्या कहता है balance sheet figure need not to be adjusted the event or their significant disclosure may be made in the approved authority जो भी board of director है वो significant कर देगा तो अभी तक क्या पढ़ा सार हमने event occurring after balance sheet date or before approval of board of director financial statement जो भी event होते हैं वो दो तरीके के event होते हैं एक adjusted event होता है एक non-adjusted adjusted event में ध्यान रखेगा दो ही बाते याद रखेगा एक debtors related bad debts होता है दूसरा अगर going concern पर impact आ जाता है तो उसे हमें adjustment करके दिखाना पड़ेगा और अगर non-adjustment की बात करें तो एक ही बात को ध्यान रखना है अगर investment की value up या down हो गया वो इसके कुछ exception है कि जैसे की for example dividend paid उसे हम balance sheet के footnote में दिखाते हैं लेकिन यह non-adjusted event का part मान जाता है हमारा ठीक है चलिए सर एक question दे रखा है और इस questions के according आपको बताना है एक simple सा question है इसे पढ़ लेते हैं question में क्या क्या कहता है है और उसी के according अपनी decisions देने हैं इसके अंदर कहता है the board of director MS Consolidate Technology Limited एक board of director है in the meeting held 18 April यानि सर 18 April को एक meeting हुआ 18-4 को एक meeting करा इन्होंने औहों कहां चले गया शिट लगता है मैं कहीं चेंज हुए है थोड़ा ऊपर चला गया एक सेकेंट यह रहाँ यह पांच था यह चानल ठीक है आगया जी है कहता है और consider and approved the audited financial statement with auditor financial year 31 March 22 का जो अप्रूब होगा recommended a dividend इसने बोला भाईया dividend हम दो पर शेयर देंगे जो की दो करोड रुपेज है ठीक है और और दा इच 31 मार्च 2022 से related है इफ अप्रूड बाइदा मेंबर इन दा फोर्थ कमिंग एन्वल जर्नल मिटिंग और वो एन्वल जर्नल मिटिंग में इसको क्या करेगा अप्रूब कर देगा of the company जो की 18 जून को होने वाला है ठीक है यानि सर हमने 18 अपरेल को फैसला किया कि हम dividend देने वाले है annual general meeting जो की 18 जून को होगा board of director dividend देंगे the same will be paid all the eligible shareholder हमने payment भी किया discount accounting treatment of present said proposed dividend का क्या accounting treatment होगा तो simple सी बात है सर यह non-adjusting event है dividend और इसको हम adjustment नहीं करेंगे next year के financial statement में या फिर जो भी profit and loss में हम इसे दिखाएंगे तो देखिए चली आईए देखते हैं क्या कहता है इसका answer आँसर भी आप पढ़ सकते हैं च्छोटा सांसर है ऐसे case study पूछा जा सकता है बागी CA के exam में ज्यादा relevant होता है यह तो बच्चा क्या कहता है accounting of the revised standard AS4 contingency contingency तो रहा ही नहीं event occurring after the balance sheet date proposed dividend dividend declare after balance sheet date but before approval of the financial statement not recognized as a liability at the balance sheet date because no statutory obligation exists at the time कोई statutory obligation नहीं था hence such dividend are to be disclosed in the notes to account as a contingent liability disclose कर देंगे therefore the dividend 4 crore recommended by the Consolidate Technology Limited in its board meeting on the 18 April को जो हुआ था will not be accounted in the books of account के account नहीं किया जाएगा 2021 के no general entry कोई general entry पास नहीं होगा 31 मार्च 2022 में purpose division will be disclosed notes to accounts बस notes to accounts में दिखा देंगे ठीक है न अगला कहता है explain illustrate accounting treatment event on going concern बोला के भीया आप बताइए कि क्या accounting treatment होगा अगर going concern के उपर impact हो जाए तो sir उसको adjustment करेंगे हम सीदी सी बात है तो देखो क्या कहता है event occurring after balance sheet date may be indicate the enterprises cease to be going concern मतलब उसकी going concern खत्रे में आ गई वो नहीं चलेगा बंद हो सकता है example आपका destruction of major production plant by fire after the balance sheet date आग लगा indicate needs to be consider whether it will be appropriate use to the fundamental accounting assumption going concern in the preparation of the financial statement if not loss of assets should be regard even the providing information fundamental accounting assumption of going concern not to be appropriate आगे क्या कहता है sir अभी मैं इसको फिर से समझा दूँगा बिलकुल साधानन इस simple language में अभी तक यह कह रहा है कि जो हमारा था ना एक production कर रहे थे और उसका major portion loss हो गया कब loss हुआ balance sheet बनने के बाद हुआ balance sheet बनने के बाद जैसे इस example से समझ लेजिए आप यानि आप देखें यह date है ठीक है यहां पर हमने क्या करा यह हमारा 31-3-2024 है और हमारा balance sheet जो sign होना है वह 30-8-2024 को sign होना है इस दिन date पर तो पता ही नहीं था हमें कुछ सब कुछ बढ़िया चल रहा था बीच में यहां पर क्या हुआ loss by fire हो गया और इस loss by fire से मुझे यह अंदाजा हो गया है कि मेरा business जो है यह आगे तक जाना इसके लिए possible नहीं है तो ऐसे event को हमें adjustment करना पड़ेगा और इसको बताना पड़ेगा सभी shareholder को लेकिन अगर loss by fire होता और यह normal loss by fire होता और मुझे पता था कि business आगे तक चला जाएगा चला जाएगा चला जाएगा तो फिर मैं इसको non adjustment event में रखता तो वही क्या कह रहा है question में देखिए in such case जो case stated fair value पर दिखाईए क्योंकि going concern इंपक्ट होगा going concern अजंशन आपका लॉस्ट शुड भी disclose in the notes to accounts में दिखाना पड़ेगा illustration है कुछ मैं पूरा का पूरा ही करवा रहा हूं the occurring year कहता है कि accounting year of आपका billing limited है आपका billing limited एंड पाईस में होता है but the accounts were approved 30 September 22 में मतलब मार्च में था एक महने बद अप्रूट हो गया और 15 September को एक fire रकर हुआ factory में office premises में the loss of fire such आपका बहुत heavy loss था was not a possible to exist enterprises limited state operation again मतलब चला ही नहीं पारा बरबाद हो गया एक तरह से state weather the reason weather loss due to fire adjusting और non-adjusting बताइए adjusting होगा या फिर non-adjustment जितने बच्चे लाइब में comment में बताइए कि उस आग की वज़े से लगी नहीं राकर हमारे business आगे चल पाएगा तो बताइए या adjusted event है या non-adjusted event बताइए फटा-फट comment वें इसे हम adjusted event बोले या non-adjustment event बोले second semester के तो आएगा जीर मोंगा लेंगे हम या बीके गोई लेंगे तो ही बुक चलता है में लिए बताइए अगर आप देख रहे हैं ध्यान से तो बताइए मनीशा का अगया सर अज्जिस्मेंट होगा बिलकुल ठीक है यह अज्जिस्मेंट यह देखो आंसर भी यह कह रहा है loss due to fire occur after the balance sheet date before the approval of the financial statement year 212 the loss due to fire such a आपका बहुत ज्यादा magnitude है that the not a reasonable except the company will start operation continue thus going concern assumption not a valid applicable such case of the should be prepare financial statement liquidation basis तो इसके अंदर impact करना पड़ेगा वही बाते बताई गई है अब छोटा से कुशन है के explain the event occurring after the approval of the accounts तो simple आप इसे पढ़ लीजेगा कोई ज्यादा नहीं लिखा हुआ इसके अंदर चलिए कहां गया कहां गया कहां गया 7th question ठीक है अब इसमें कुछ cases वगएरा आ गया है तो जो कि बस आपने पढ़ना है बाकि जो थाना है यह इसके main cards वो बता दिये कहता है surya limited follow the financial year April to March ठीक है has provide the following information आपको कुछ information given है कहता है keep in the view of provision AS4 के according बताइए required the state where the reason above treated as a contingency adjusted event non-adjusted event आपको बताना है इसके इंदर तो एक तरीके से आपका कुछ point दे दिया इसमें बताना है तीनों में से क्या है कहता है कि हमारे against company के against case हो गया और advertisement was filed by the party पाँच अपरेल को 2022 को claiming damage पाँच लाग रुपे तो बताइए adjusting होगा ये non-adjustment तो देखिए अगर हमारे against case होता है पाँच इवेंट के बाद होता है तो case तो पहली वाली बातों पे होगा और exist कर रहा होगा तो ये इवेंट माना जाएगा see you against the company advertisement was the file by the party 5th अपरेल claiming the damage of पाँच लाग रुपे is contingent liability बट इट नॉट हमने contingent liability में इसे माना होगा बट इट नॉट भी exist on the balance sheet date because of file 5th April ओके ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ये पर दुबार पढ़ लेते हैं कहता है इसे contingent liability में रखेंगे और इसको adjustment नहीं करेंगे अगर कोई भी contingent liability है तो adjustment का मतलब balance sheet के data में शिडखानी नहीं करेंगे ठीक है बी पार्ट क्या कहता है सर बी पार्ट देख लीजिए अब इसे पढ़िएगा जरूर इसमें सो question पूछे जाएंगे कमपनी कहता है spend करता है proposal sales of immovable property 45 लाग मार्च में the book value of property 30 लाग year and however the registered 15 अपरेल को कहता है के भीया company ने एक send किया proposal के भीया मार्च में करा के 45 लाग का बेच देंगे the book value of property 30 लाग on the year and date पे ठीक है 30 लाग का however the deed was registered 15 अपरेल 15 अपरेल को यह deal हो गया तो भाई हमारा प्रोपर्टी का वेल्यू बढ़ी गया इस case के अंदर तो दूसरा कहा करता है proposal sell to movable property sent in the March 2022 however it was no contract sales कोई भी contract sales नियोगा therefore known adjusting event माना जाएगा अगर sale पहले हो जाता तो फिर देखते है तीसरा point the terms condition acquisition of the business other company have been decided by the March 22 में मतलब पहले से decide हो गया कि भाई इस company को खरी देंगे या फिर यह company को liquidate करेंगे but the financial resource agreement April में वह बात होई हो गया फिर आगे April में हो तो तीसरा कहता है in case terms condition acquisition of the business finalized in the month of the March before the date of balance sheet however the financial resource accounting 50 लाग वर arrange in the April April में हुआ after the balance sheet date so adjustment of the assets and liability necessary on 31 March तो इसे एक adjusted event कहेंगे तो इसी के तरीके से यह कुछ MCQ है पढ़ लेंगे एक और भी questions आगे आपके सामने इस questions को पढ़ेंगे कुछ एक question है यह सारे questions के answer given है तो मैं आपका ज्यादा time नहीं लेना चाहता आप फटा-फट से इसको अपने accordingly पढ़के लिख सकते हैं जो चीज़े बताना था थियोरी में बता देता है एक question चलो और एक company है enter एक agreement करता है सेल इमूबेबल property अब तो बताई देंगे 75 लाग रुपे का the property was so in the balance sheet 17 लाग रुपे का show हो रहा है the agreement sell आपका 25 फरवरी को हो गया था concerned and the deed registered 30 अप्रेल को अगले साल मतलब agreement हो चुका था लेकिन deed अगले साल बना the financial statement में adjust करेंगे नहीं करेंगे आप बताईए तो क्या कहता है agreement to sale हो चुका है was made before the balance sheet date तो करना पड़ेगा भाई या sales after the balance sheet date approved so additional information related to the condition exist on the balance sheet date so adjustment to the assets and liability immobal property necessary AS4 के according ठीक है न तो इस तरीके से हमारा पूरा का पूरा AS4 खतम हो जाता है यहां पर एक यह भी बहुत आता है embezzled cash embezzled हो रहा है एक accountant ने हमारा cash चोरी कर लिया था लेकिन बाद में पता चला तो यह भी adjusted event माना जाता है यहां पर एक example और इन में से कोई example मुझे honors वाले बच्चों में तो लग रहा है कि पूछा जाएगा write note event occurring after balance sheet reporting period as end AS10 तो देखो AS4 और AS10 end AS10 दोनों एक ही है बस कुछ-कुछ चीज़े बदल जाती है जैसे as per the end AS10 event occurring reporting period that event favorable और unfavorable that occur balance sheet end of the reporting period date वही बाते कह रहा है इसमें भी adjusting बस नाम बदल दिया गया है तो यह आद रखना AS4 आ जाए या AS10 नी इंड-AS10 हो जाए तो इसका मतलब AS4 की ही बात्चे चल रही है यहां पर तो यह पूरा question था चलिए last year के paper को भी देख लेते हैं कि वैसे तो देख लिया है although हमने फिर भी हम देखते हैं कि paper में क्या आया था इससे related कुछ आया था क्या वैसे तो कल देख लिया था फिर भी मैं मैं question देखना चाहूंगा इसके अंदर आया तो था जो मुझे याद है जहां था कि मैं मेजर्मेंट प्राइब पिरेड आइटम यह तो गया कहता है इवेंट occurring after billing reporting period as per india stand तो यह किसकी बात कर रहा है यह बात कर रहा है एस होर की बात कर रहा है एस और india तो इसको आप पढ़िएगा मेरा काम देखिए था थोड़ा सा आइडिया दे देना और आइडिया देने के बाद आपको सारी चीज़े समझ में आ जाएगी और आप इजिली पढ़ पाओगे इसको एक question सी आ गया था चोटा सा वैसे आपको option में काफी सारे बच्चे थियो आ गये थे राइट यहां पर आ गया था राइट और नोट एक्ट्राओडिनरी आइटम और कंटिंजेंट लाइबिटी एंड कंटिंजेंट एसेट्स आ गया जनल एकसेप्टिट गया था प्रिंसिपल कि एस फाइव और एस एट में डिफ्रेंस चलिए चादा हम जो भी आया हुआ था हमने देख लिया तो यह था हमारा अकाउंटिंग स्टेंडर्ड फॉर जो कि हमने पढ़ लिया ऐसे ही मैं अब जो है सारी रिकॉर्डिटी लेक्चर डाल दूँगा आज साम तक आप चेक करते रहिएगा अप्लिकेशन में रिकॉर् आपका वन भी डाल दूँगा एस 26 भी डाल दूँगा सारे मैं धीरे धीरे करके रिकॉर्ड करके क्विकली आपका डाल दूँगा पढ़ने का तरीका आप 10-year के नोट्स में से आप पढ़ सकते हैं 10-year कहा मिलेगा शिवदास का 10-year ले लिजिए नियर वाई किसी भी ठीक है किसी बच्चे का कोई डाउट